हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल aviationjagat में। आज हम बात करते हैं typesofantenna कि antenna कितने टाइप का होता है और उसका वर्क क्या होता है। तो antenna मुख्यतः तीन प्रकार का होता है। पहला है Dipole antenna, दूसरा Marconi antenna और तीसरा है Loop antenna. और antenna डिपेंड किस पर कर, करता है, इसकी कैरेक्टरिस्टिक क्या होती है, इसको मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया था, तो न देखो जाकर देख लें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिए। चलिए शुरू करते हैं। Dipole antenna एक कंडक्टर होता है। Dipole antenna या फिर कोई भी antenna हो तो जनरली वह एक कंडक्टर ही होता है और इसकी लेंथ जो होती है ट्रांसमिशन फ्रीक्वेंसी के वेवलेंथ की आधी होती है। Dipole antenna का दूसरा नाम हर्ट्ज antenna भी है। और जो इसकी करंट होती है वो Dipole antenna के सेंटर से जनरेट होती है और किनारों पर बहुत ही कम होती है, जिसके कारण कि इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड भी Dipole antenna में सेंटर में बहुत ज़्यादा होती है और जो है इनके किनारों पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड और सिग्नल भी, वीक सिग्नल भी मिलता है और सेंटर पर हमें जो है अच्छा खासा सिग्नल मिलता है। Dipole antenna जो है हॉरिजॉन्टल पोलराइज होता है। हॉरिजॉन्टल पोलराइज का मतलब क्या होता है, मैंने अपने लास्ट वीडियो में बताया है इसको। यहाँ पर मैंने, मैं एक बार फिर से रिवाइज करना चाहूँगा इस चीज़ को। हॉरिजॉन्टल पोलराइजेशन का मतलब होता है कि अगर ट्रांसमीटर का antenna हॉरिजॉन्टल में हो तो रिसीवर का भी हॉरिजॉन्टल में होना चाहिए अच्छे सिग्नल के लिए, स्ट्रॉन्गेस्ट सिग्नल के लिए। अगर रिसीवर का antenna वर्टिकल हो रहा है तो वहाँ पर स्ट्रॉन्गेस्ट सिग्नल हमें नहीं मिलेगा, तो भी हॉरिजॉन्टल में होना चाहिए। Dipole antenna जो बी शेप में होता है, वीएचएफ navigation में इसका यूज करते हैं हम। और इसके दो आर्म होती हैं और दो के दोनों लैम्डा बाई फोर वेवलेंथ जनरेट करती हैं रेजोनेंस के लिए। आपके मन में यहाँ क्वेश्चन आना चाहिए कि लैम्डा बाई फोर क्यों जनरेट करती है। जनरली हमें पता है कि कोई भी antenna होता है तो लैम्डा बाई टू जनरेट करता है। तो जैसा कि हमें पता है कि वी शेप का होता है और वी शेप के होने के कारण प्रत्येक जो है आर्म, दोनों arm lambda by four generate करेगा। टोटल होता है lambda by two. I hope आपको ये समझ में आएगा कि ये कैसे लैम्डा बाई फोर जनरेट करता है। और फ्रेंड, जैसे मैंने आपको बताया कि Dipole antenna हॉरिजॉन्टल पोलराइज होता है, तो ये जो है साइड से आने वाली सिग्नल के लिए बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होगा, उन सिग्नल को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट कर लेगा जो साइड से आएंगे, ना कि जो हेड ऑन, मतलब कि जो ऊपर से सिग्नल आती है प्लेन के, उसको अच्छे तरीके से कैच नहीं कर पाएगा। जो साइड से आती है सिग्नल उनको बहुत ही अच्छे तरीके से कैच कर पाएगा। तो I hope friends आपको Dipole antenna के बारे में यहाँ पर अच्छे समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं Marconi antenna के बारे में। Marconi antenna को हम वन फोर्थ वेव antenna भी बोलते हैं, क्योंकि यह lambda by four wave length he generate करता है, तो हमें इसकी एफिशिएंसी बढ़ा करके लैम्डा बाई टू तक पहुंचानी है। तो हम ये कैसे करेंगे, वहाँ पर आपको पूरा एक्सप्लेन में समझाते हैं। अगर एयरक्राफ्ट मेटालिक स्किन का है तो जो है second lambda by four wave length हम उसके स्किन से ही, उसकी कंडक्टिव एयरक्राफ्ट इसके स्किन से ही हम lambda by four wavelength generate करा करके total lambda by two wavelength हम यहाँ पर बनाएंगे। जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि अगर एयरक्राफ्ट की स्किन मेटालिक है तो उसके स्किन से हम लैम्डा बाई फोर वेवलेंथ हम जनरेट दूसरी करा करके टोटल लैम्डा बाई टू की एफिशिएंसी प्राप्त कर लेते हैं। लेकिन अगर ये फैब्रिक हो तो क्या करेंगे हम यहाँ पर, हम यहाँ पर एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम फॉइल का यूज करेंगे या फिर हम वायर्स का यूज करेंगे, मिनिमम फोर वायर। और इन वायर और या फिर एल्यूमिनियम को, एल्यूमिनियम फॉइल को हम वर्टिकल antenna के जस्ट नीचे हम माउंट कर देंगे और यहाँ पर सेकंड जो हमारी लैम्डा बाई फोर वेवलेंथ इनसे जनरेट हो जाएगी और टोटल हमें लैम्डा बाई टू की एफिशिएंसी फिर से प्राप्त हो जाती है। वर्टिकल antenna का मतलब यहाँ पर यह है कि जो Marconi antenna है जस्ट उसी के नीचे हम एल्यूमिनियम या फिर वायर को माउंट करेंगे। ये प्रोसेस होता है फैब्रिक स्किन वाले एयरक्राफ्ट में। और मोस्टली जो वी एच एफ antenna होते हैं Marconi antenna ही होते हैं और ये वर्टिकली पोलराइज होते हैं। और इसके पहले हम पढ़े थे Dipole antenna जो कि होता है हॉरिजॉन्टल पोलराइज। इस बात को आप याद रखिए, डीजीसीए में बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो I hope यहाँ पर आपको वर्टिकल पोलराइजेशन भी समझ में आ गया होगा किसे कहते हैं। मैंने लास्ट वीडियो में बताया था, अभी कुछ टाइम पहले भी मैं बताया कि हॉरिजॉन्टल पोलराइजेशन किसे कहते हैं, उसी अनुसार आपको वर्टिकल पोलराइजेशन भी समझ में आ ही गया होगा। मतलब कि अगर ट्रांसमीटर का antenna वर्टिकल फॉर्म में है तो रिसीवर का antenna भी वर्टिकल होना चाहिए, जिससे कि हमें स्ट्रॉन्गेस्ट सिग्नल ही मिले। अब हम बात करते हैं तीसरे एंटीने, Loop antenna के बारे में। Loop antenna भी जो है कंडक्टर ही होता है और इसको हम लूप फॉर्म में माउंट करते हैं। ये बहुत ही कॉम्पैक्ट होता है और लेस प्रोन टू डैमेज, मतलब कि बहुत ही कम डैमेज होने की संभावना होती है इसमें। Loop antenna जो होता है ये हाईली डायरेक्शन सेंसिटिव होता है और इसे जनरली हम रिसीविंग antenna के लिए यूज करते हैं। अगर कोई रेडियो वेव Loop antenna तक डायरेक्टली आ रही है, मतलब कि परपेंडिकुलर आ रही है, तो यहाँ पर सिग्नल हमें जीरो मिलेगा। और जीरो क्यों मिलेगा? क्योंकि जो है इक्वल करंट जो है लूप में दोनों साइड फ्लो होने लगेगा, जिसके कारण जो है अपोजिट डायरेक्शन में फील्ड बन जाएगी और दोनों फील्ड आपस में एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देगी, जिसके कारण यहाँ पर सिग्नल हमें जीरो मिलता है। अब वही सिग्नल अगर लूप के प्लेन में आता है, मतलब उसके पैरेलल फॉर्म में आता है, तो हमें यहाँ पर हाईएस्ट सिग्नल मिलता है। और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि करंट पहले एक प्लेन में जनरेट होगा, फिर उसके बाद दूसरे लूप साइड में जनरेट होगा। Loop antenna की स्ट्रेंथ जो है डायरेक्टली डिपेंड करती है कि किस एंगल पर रेडियो वेव antenna को स्ट्राइक कर रहा है, और इसका जनरली हम यूज करते हैं एडीएफ में। तो फ्रेंड्स यहाँ पर मैंने सभी प्रकार के तीन एंटीने जो होते हैं मुख्यतः उनके बारे में आपको बताया। तो वीडियो पसंद आए तो ज़रूर यार सब्सक्राइब करना और सपोर्ट करना। Thank you दोस्तों वीडियो देखने के लिए।